आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं Network Theory Lecture No.3 जिसमें आज हम लोग डिसकुस करने वाले हैं Basic Terms in Network Theory ठीक है? जिसमें क्या क्या कवर होगा आज Analysis vs. Synthesis Network vs. Circuit Loop vs. Mase Node vs. Junction तो इसे हम लोग एक 1 by 1 पूरा डिटेल में देखने वाले हैं कि ये Basically Terms होते क्या हैं ठीक है? क्योंकि बार-बार ये पूरे Network Theory में आएंगे ये Terms तो उसको जानना बहुत ज़रूरी है ठीक है? तो आए हम लोग डिसकूस करते हैं That is 1 by 1 सबसे पहले हम लोग डिसकूस करेंगे That is Analysis vs. Synthesis ठीक है? तो आप देखते होंगे बहुत साथे बुक में इसा लिखा हुआ रहता है कि Network Synthesis and Analysis तो इसका Basic Meaning क्या होता? What is Analysis and What is Synthesis? ठीक है? तो सबसे पहले मैं एक नेटवर्क ले लेता हूँ This is a network जिसको मैं एक ब्लोग डियाग्राम से सो कर रहा हूँ ठीक है? This is a network यहाँ पर मैंने क्या दिया? Input अप्लाई किया Input is also called Excitation Excitation मैंने अप्लाई किया ठीक है? और यहाँ पर इसका क्या मिल रहा है? Output, this is also called Response ठीक है? तो अगर हम Analysis पार्ट को देखें अगर हम Analysis पार्ट को देखें तो इसमें क्या होता है? Network आपका दिया हूआ रहाता है Network is given Excitation आपका दिया हूआ रहता है Excitation is also given And you have to find the response मगर मतलब आपको Output निकालना रहता अगर मैं एक Circuit ड्रॉआ करूँ तो अगर हम बोलें कि एक Circuit है हमारे पास में 10V का Supposed Rate बैटी लगा हूआ है यह 10 Ohm हो गया यहाँ पर एक 20 Ohm हो गया और यहाँ पर एक और 5 Ohm का Registence लगा हूआ ठीक है अगर हम बोल रहे है कि इसका पूरा Completely मुझे Analysis करना है इसका मुझे Completely क्या करना है Analysis करना है तो जो भी Element इसमें Connected है जो भी Element इसमें Connected है इसके Across मुझे क्या करना पड़ेगा Voltage Find करना पड़ेगा मतलब यह V Across 10 Ohm ठीक है इसके बाद में V Across 20 Ohm तो यहां से आप क्या कर सकते हो कि इसमें Current भी Find कर सकते है ठीक है इसमें Current भी Find हो जाएगा इसमें Supportive Land माल लेता हूँ I1 इसमें Current माल लेता हूँ I2 इसमें माल लेता है that is I3 ठीक है So once you find the voltage across each and every element connected in that network then the network is said to be Completely Analyed मतलब वो Network को कब बोलोगे कि आप Completely Analyed हो गया if you are able to find the voltage and current through each and every element connected in that network ठीक है तो Analysis को अगर हम लोग Define करेंगे तो क्या बोल सकते हैं कि किसी Network का Analysis करने में मुझे क्या-क्या पता होना चाहिए मुझे Network दिया हुआ होना चाहिए Excitation आपको दिया हुआ होना चाहिए and you have to find the response तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे अगर मैं इसको अगर देखूँ तो यह पूरा आपका दिया हुआ है एक Network है यह क्या आपका? एक Network दिया हुआ है इसमें यह आपका Excitation हो गया यह Excitation भी आपका दिया हुआ है और आप क्या कर रहे हो? Each and every element के across जो आप Current और Voltage फाइंड कर रहे हो तो this is the response यह सारे response है यह सब क्या है? Response है ठीक है? तब पूरा Analysis वाले पार्ट में हम लोग क्या करते हैं? पूरे Network में जतने element होते हैं हर element के फुरू क्या करते हैं? आपका Current, Voltage, Energy, Power जो भी आपको निकालना है निकाल देते हैं ठीक है? तो अब आते हैं हम लोग Synthesis Synthesis में basically क्या होता है? यह आपका Network designing वाला पार्ट है मतलब आपका क्या होगा? Input और Output में कुछ Relation दिया हुए रहते हैं That is in the form of Transfer function और उसके basis पर आपको क्या करना है? कि Network का Designing करना रहता है तो अगर मैं Synthesis में अगर देखूं तो Synthesis का मतलब यह हो गया कि आपका Excitation और Response में कुछ Relation दिया हुआ रहता है Excitation और Response में कुछ Relation दिया रहता है जिसको आप Basically बोलते हो कि इस Network का पूरा Transfer function दिया हुआ है जिसको हम Location से रिपरजेंट करते हैं H.S. से रिपरजेंट करते हैं और Suppose that यहाँ पर मैं माल लेता हूँ कि आपका Time Domain में यहाँ पर जो Output है This is Y T है और इसको मैं अगर Laplace Transform में अगर ले लूँ तो इसको आपका Laplace Transform में आएगा That is Y of S और यहाँ पर जो आप Input अप्लाइ कर दे हो That is X of T और इसका Laplace Transform क्या हो जाएगा That is X of S तो Transfer function आपको दिया हुआ रहेगा That is H of S जो कि Relate करता क्या Output और Input का जो In Laplace Domain with all initial condition equal to 0 तो आपके पास में क्या रहेगा अगर मैं synthesis की बात करूँ तो आपका क्या रहेगा Input और Output में Relation दिया रहेगा Input और Output में Relation दिया रहेगा In the form of Transfer function इसको हम लोग क्या बोलते हैं Transfer function ठीक है Transfer function के form में आपको कुछ ऐसा दिया रहेगा और S plus 3 ठीक है तो इसमें हम लोग क्या करते हैं इसमें कुछ pole 0 प्लाओट करते हैं जैसे कि यहाँ पर pole आपका आजाएगा poles कौन कौन सा आ गया poles आ गया S equal to minus 1 और minus 3 और कुछ 0 आ गया ठीक है 0 आ गया S equal to minus 2 तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं pole 0 प्लाओट करते हैं आप pole 0 प्लाओट करने के बाद उस network का property को देख करके हम लोग क्या करते हैं network का designing करते हैं तो यह यहाँ पर हमारा part नहीं होगा क्योंकि यह पूरा network synthesis का part पूरा engineering services पूछा जाता है हमारा main aim है यहाँ पर SSGIE के part को cover करना जिसमें network synthesis आपका part नहीं है यह syllabus में नहीं है लेकिन यह आपको जाना होगा कि synthesis का मतलब होता network का designing करना जिसमें हमारे पास दिया हुआ क्या रहेगा transfer function दिया रहेगा network का उसके basis पे कोई RL series circuit है RL parallel circuit है या फिर RLC circuit है या फिर LC circuit है तो हर circuit का अपना एक क्या होता है proper transfer function होता है उसका एक property होता उसके basis के हम network का क्या करते है designing कर लेते हैं ठीक है तो यह हमारा यहाँ पर part नहीं होगा क्योंकि यह syllabus में आपका नहीं है ठीक है अब हम लोग जो next term हम लोग define करने वाले है that is जो next term हम लोग define करने वाले है next term आपका आज आएगा that is second network versus circuit network versus circuit बहुत लोग को confusion होता what is network and what is circuit what is network and what is circuit तो सबसे पहले एक मैं बना लेता हूँ network आपका source voltage vs और यहाँ पर कुछ resistances इस तरह से लगे हुए है ठीक है इसको माल लेते है R1 है यह R2 है एक R3 है यह आपका R3 हो गया ठीक है और यहाँ पर मैं माल लेता हूँ यह open terminal यह AB है ठीक है और यहाँ पर भी एक part है यह current source माल लेता हूँ यह I of IS है ठीक है और यह इस तरह से connected यह कुछ इस तरह से connected ठीक है तो अगर आप इसको देखोगे तो यहाँ पर suppose that suppose that एक कोई man से यहाँ पर ख़ड़ा है ठीक है जो क्या कर दा है इस पूरे चीज को इस पूरे system को current flow कर रहा इसको मैं माल लेता हूँ ठीक है कि I2 current आ रहा और यहाँ पर current होगा यहाँ तो open circuit होगया तो जब open circuit होगा तो open circuit में आपको पता हुगा कि open circuit में current तो 0 होता है तो इसमें क्या होगया current क्या होगया 0 होगया इसमें मैं माल लेता हूँ पार्ट में तो current non-0 आ रहा है, कुछ पार्ट में तो current non-0 आ रहा है, तो I1 is non-0 हो गया, I2 को उसने बोला कि ये भी non-0 है, लेकिन बोला कि I3 तो क्या हो गया, 0 हो गया, तो उसने क्या किया, इसके basis पर दो definition इसने observe करके दो definition को define किया, तो बोला कि इसमें ऐसा पार्ट, जिसम current का value 0 नहीं आ सकता इसमें, तो उसको उसको उसने define किया circuit, उसको क्या बोला, circuit और ये पूरा बोला कि जो second part इसका पूरा, overall जो पार्ट है, जिसमें current 0 भी हो सकता है, और current non-0 भी हो सकता है, इसको define किया, बोला कि decision network, इसको क्या बोला, कि ये क्या होता है, network होता है, तो दोस पॉस्तों अगर मैं डिफाइंड करूँ कि नेटवर्क और सरक्यों क्या होता है Technically, अगर मैं डिफाइंड करूँ इसके according تो क्या होगा आपको दिख रहा होगा कि ये इस circuit क्या होता है एक Close path है जिसमें कि करेंट कभी zero नहीं हो सकता है तो circuit में कभी भी current 0 नहीं हो सकता है network में current 0 भी हो सकता है और non 0 भी हो सकता है तो basically ये समझे कि ये network जो होता है एक तरह का system है network क्या है? एक system है और circuit उसका क्या है? sub system है उसका क्या है? sub system होता है circuit उसका क्या होता? sub system होता है आप देखे होंगे बड़े बड़े अपार्टमेंट में आप जाते होगे, तो उस बड़े बड़े अपार्टमेंट में आप देखते होगे, कुछ फ्लैट्स होते हैं, तो उसमें एक फ्लैट्स में आप देखोगे, कुछ open space होता है, और कुछ वो एक network को represent कर रहा है, ठीक है उसके अंदर में जो bedroom है, वो किसको represent कर रहा है, एक circuit को represent कर रहा है, तो अगर हम definition, proper definition बोलें, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि जो मेरा network है, network की क्या है, network में current 0 भी हो सकता है, current 0 भी हो सकता है, current 0 भी हो सकता है, और current non 0 भी हो सकता है, अगर मैं circuit की बात करूँ तो circuit में कभी भी current zero नहीं हो सकता है इसमें current क्या होगा always not equal to zero होगा तो हम लोग बोल सकते हैं यहां पर कि देखो जो भी अगर circuit होगा that is necessarily the part of network क्योंकि एक subsystem होगा जो कि that is a part of system होता है तीक है तो हम लोग बोल सकते हैं कि all circuits circuits जो होगा all circuits are network all circuits are network but but all networks are all networks are not not necessarily not necessarily a circuit मतलब वो network circuit हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता but circuit is essential part of network ठीक है तो यह definition आपको पता चल गया होगा तो हम लोग बोल सकते हैं कि the circuit is a closed path circuit is a closed path which starts from the same node उसी node से start होगा और उसी node पर जाकर कि क्या हो जाएगा end हो जाएगा circuit is a closed path which starts from the same node and terminate at the same node ठीक है तो वो circuit हो गया और network में क्या होगा that is maybe closed or that may be open open or closed दोनों हो सकता है तो यह हो गया that is second definition that is network versus circuit अब हम लोग आते हैं जो next मेरा part है that is loop versus mess loop versus mess इसमें अक्सर student लोग को confusion होता कि what are the loops and what are the messes ठीक है तो फिर again मैं अगर हम में बात करूं थर्ट थर्ट आपका जो definition है यहाँ पर that is loop loop versus mess loop versus mess तो देखो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है loop भी एक कलोईट पाथ है loop भी एक कलोईट पाथ है और mess भी एक कलोईट पाथ होता है दोनों एक कलोईट पाथ को रिपर्जेंट कर रहा है लेकिन basically यह दोनों में difference क्या होता है तो इसको अगर आप practical life से जोड़ के देखोगे तो इसमें पता चलेगा जो आपका nuclear family होता है जो independent है ठीक है वो क्या होते हैं एक mess होते हैं ठीक है और जो joint family है that is the example of loop ठीक है तो यहां पर इसका एक network बनाता हूँ इसमें मैं show करता हूँ कि कहां कहां पर कौन-कौन सा loop होगा और कौन-कौन सा mess होगा तो ध्यां से देखिएगा एक बार ठीक है तो यहां पर मैंने इसा बना लिया support that this is the source voltage ठीक है इसमें मैं महां लेता हूँ this is r1 और यह क्या है r2 है यह क्या है r3 हो यहां connect कर देता हूँ ठीक है r3 है और यह आपका क्या होगे ऐसा राच है Connected यह r4 मैं महाल लेता हूँ यहां से एक current source connected ठीक है और जो इस तरह से एक resistance के तुरू आपका यह R5 है और इसना connected है मैं यहाँ पर सारे point का जहाँ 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 पर junction और node बन रहा है वहाँ पर मैं उसको क्या करता हूँ यहाँ पर सारा नामियमिदे देता हूँ ठीक है तो suppose that this is point A यह point B है जहाँ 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 पर यह A계alt err यहाँ पर क्या होँ सेंपवाइंट है यहाँ से यहाँ से यहाँ पोटेंइल पे होते है ऴबाटीश क्वेटैस क्राईट है that this is called ground तो यह point क्या होगा semic-POINT होगा same potential can be represented by same point तो यह basically क्या होथ पूरा ground होता है यह पूरा क्या है यह ground है यह भी ground है, यह ground है, यह ground का potential आप क्या बोलते हो, 0 volt होता, यह भी क्या होगा, 0 volt हो गया, यहाँ पर क्या होगा, 0 volt हो गया, तो जब potential ही same है, तो उसको same point से represent करेंगे, ठीक है, अब इसे मुझे दिखलाना है, यह कौन-कौन सा message है, और कौन-कौन सा loop है, यहाँ पर, तो देख ठीक है, जहाँ सा मैंना start किया, वहें से close किया, ठीक है, तो यह क्या है, उसके बाद मैं second part ले लटा हूँ, that is D, C, E and D, again येसे बाद एको ले लिया मैंने D, C, E and D उसके बाद में ये ले लिता हूँ A, A, B, C, D and A ठीक है उसके बाद मैं ले लिता हूँ A, D, C, E and A उसके बाद मैं ले लिता हूँ A, B, C, E and A ठीक है जहां से मैंने स्टार्ट किया हूँ वही से इन किया है तो अब मैं देखूँ अगर यह सब चीज क्या है नोड है या that is loop है या मेस है तो इसके लिए सबसे पहले आप देखो A, D, E and A A, D, E and A तो देखो अगर मैं मेसेज को define करूँ तो मेसेज जो होता that is the closed path जो भी start from the same node and terminate at the same node but मैंने बताया friends ठीक है कि यह होता है that is nuclear family मतलब इसके inside में और कुछ अलग से नहीं रह सकते हैं इसका मतलब यह क्या हो गया एक मेस हो गया, so मेसेज को अगर हम define करें तो मेसेज को बोल सकते हैं कि जो मेसेज होते हैं जो मेसेज होते हैं वो क्या होते हैं, independent और simplest loop होता है इसका मतलब inside the मेस ना तो मेस होगा और ना तो लूप होगा मतलब मेस की inside में न मेस हो सकता है मेस की inside में न लूप हो सकता है एक simplest होगा, ठीक है अगर मैं इसकी बार करहूँ D-C-E-D, D-C-E-O-D, again this is a maze, उसके inside कुछ नहीं है, यह भी क्या है, maze है, उसके बाद मैं अगर इसके बात करूँ, ठीक है, यह भी क्या है, maze है, उसके बाद मैं अगर बात करूँ, ठीक है, that is A-D-C, A-D-C, E and A, अब देखो, एक इस पार्ट का बात कर रहा है, तो यह है, ठीक है, अगर मैं बोलूँ A-B-C-E-A, यह वाले पार्ट, A-B-C-E और A, अब देखो, इसकी बात कर रहा है, ठीक है, कि यह भी क्या है, एक लूप है, क्योंकि इस लूप के अंदर में, एक, दो और तीन, तीन मेसेदे भी दिख रहे हैं, तो यह क्या हो गया, लूप ह जाओगे, इसके इंसाइड में जाओगे, तो आप क्या बोल सकते हो, कि इस बड़े वाले लूप के अंदर में, एक, दो और तीन, मतलब इसकी इंसाइड में क्या है, तीन मेसेदे परजेंट है, इसके इंसाइड में क्या है, तीन मेसेदे परजेंट है, और साथ में अगर देखो एक लूप तो यह हो गया, ठीक है, उसके बाद मैं एक देख रहे हूँ कि यह लूप हो रहा होगा, यहां से start किया, यहां से start किया और यहां से start करके यहां आगे, एक लूप यह बना, उसी परकार से एक लूप तुम्हारा क्या बनेगा, यहां से यहां तक यह पूरा इसके inside में क्या है? 3 loops भी है, so loop के अंदर में loop हो सकता है, loop के अंदर में maze हो सकता, but maze के inside में कुछ भी नहीं होगा, तो यह आपको पता चल गया होगा है maze और loop basically उसका definition exact definition क्या होता है, ठीक है? तो यह हो गया that is loop versus maze अब last इसमें term आता है that is node versus junction, उसको basically मैं define कर दा हूँ, क्यों what are the node and what are the junctions, ठीक है? तो लाट मेरा एक definition है that is fourth one that is node versus node versus junction, node versus junction, तो देखो node में क्या होते हैं? this is the meeting point of meeting point of two or more branches, मतलब ठीक है, यह क्या होगा? this is meeting point, meeting point of two or more branches, two or more branches, तो इसको हम लोग बोज सकते हैं, that is, कम से कम कितना branch चाहिए? so number of branches should be greater than or equal to two at least दो branch यहाँ पर मिलेगा ठीक है, वहाँ पर क्या बनेगा? node बनेगा, junction में क्या होता है? this is the meeting point of meeting point of more than meeting point of three or more than three, more than three branches, मतलब अगर किसी जगह पर junction बन रहा है, उसमें कम से कम minimum कितना requirement है, कि कम से कम वहाँ पर तीन branches मिलना चाहिए, जिसे आप देखते होगे, किसी 4 अहीं पर पर जाते होगे, तो हाँ पर कितना branch मिलता ह? 4, 4 अलग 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 रास्ते निकलते हैं, अगर T point पर जाते हैं, तीन branch अलग से निकलते हैं, तो उसी तिरह से अगर आप बनने के लिए कम से कम, तीन ब्रांचे चाहिए तो अगर मैं बोलू suppose that यह यहां से start हो रहा, एक ब्रांच यहां connected है, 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 तो इस एक ब्रांच यहां से हो गया, ठीक है, यह R1 connected है, यह R2 connected है, यह R3 connected है, इस point को नाम दे जाता हू यह क्या है एक तरह से बोलो कि तीन ब्रांचे मतलो satisfy कर रहा that is the condition of condition of junction को satisfy कर रहा so this is a junction this is a junction लेकिन अब एक चीछ बताएगे friend ठीक है कि अब node बनने के लिए कितना requirement है node बनने के लिए दो ही branch आइए अब बताओ अगर जहाँ पर तीन ब्रांचे मिल रही है वहाँ पर junction तो बन रहा है लेकिन node के condition को भी satisfy कर रहा है so this is junction and this is also node this is also node ठीक है लेकिन अगर मैं ऐसा बात करूँ कि दो ही branch यहाँ पर मिल रहा that is r1 है यह r2 है यहाँ पर दो ही branch मिला यहाँ पर point देता हूँ भी ठीक है so this is a node this is a node क्योंकि उसका minimum requirement क्या है कि number branches should be greater than equal to 2 लेकि यह node तो है but not a junction but not a junction क्योंकि junction होने के लिए कम से कम कितना चाहिए 3 branch चाहिए जो कि इसको satisfy नहीं कर रहा है तो आपको इस यह समझ में आ गया होगा कि node बनने के लिए 2 या 2 से ज़्यादा branch चाहिए तो यहाँ पर हम लोगे node करते वे क्या लिखेंगे node करते वे लिखेंगे कि जो भी junction होगा that is a necessarily node so all junctions are all junctions all junctions are node but but all nodes are all nodes are are not a junction all nodes are not a junction क्योंकि अगर particular case होगा जब भी equal to 2 होगा तो यह node होगा node होगा but junction नहीं होगा node होगा but junction नहीं होगा ठीक है so यह सारे definition को आपको ध्यान में रखना है यह basic चीजों को आपको बहुत अच्छे तरीके से करना है ठीक है तब आगे जा करके इनका application part को हम लोग apply करेंगे ठीक है था यह definition आप पूरा अच्छी तरह से आप देख लिए मैंने try किया कि आपको अच्छी तरह से best way में आपको extend करूँ ठीक है यूट्यूब चैनल ऍडाटई एस जडीकेडिवी में जिसमें हम लोग निक्ष्ट लेक्षर के साथ में आपको साथ में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद थीकर तब तक के लिए अरिमाट।